हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। तो आज हम बात करने वाले हैं जो FYUGP वाले स्टूडेंट हैं और जो पीजी वाले स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो क्या कुछ उसके डिग्री में लेकर के बदलाव किया जा रहा है वो आप सभी को समझना बेहद ही ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि आप पूरा चार साल पढ़ोगे, आपको पता नहीं रहेगा कि हम पढ़ किस लिए रहे हैं, तो आपको बहुत बड़ा दिक्कत हो सकता है, ठीक है। और कौन सा सब्जेक्ट में क्या चीज़ें होने वाला है वो सब हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि हाइडिंग में लिखा हुआ है फैसला, नई शिक्षा नीति की तर्ज पर शुरू हो रहे चार वर्षीय स्नातक के लिए डिग्री के फॉर्मेट में हो रहा बदलाव। देख लो, यूजीसी ने विश्वविद्यालय को भेजा पत्र, यानी कि यूजीसी ने क्या किया, सारे विश्वविद्यालय को, सारे यूनिवर्सिटी को ये पत्र भेज दिया गया। अब इसमें क्या चीज़ें लिखा गया है, अब देखो नीचे जो बड़ा अक्षर से लिखा गया है स्नातक की डिग्री पर ऑनर्स नहीं स्पेशलाइजेशन लिखा होगा। अब ये सब चीज़ आपको समझ में नहीं आएगा, चलो मैं आप लोगों को डिटेल समझाता हूँ और ये क्या है सो मैं बताता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे क्या लिखा गया है, यहाँ पे लिखा गया है मेजर विषय के आधार पर मिलेगा स्पेशलाइजेशन, ठीक है। मेजर पेपर के आधार पर मिलेगा आप लोगों को स्पेशलाइजेशन। अब यह स्पेशलाइजेशन क्या होता है, ठीक है, तो मैं पहले आपको पढ़ के सुनाता हूँ, उसके बाद मैं बताऊँगा। देखो, यूजीसी ने कहा कि चार वर्ष के स्नातक कोर्स में छात्रों को मेजर और माइनर विषय लेने होंगे, ठीक है। छात्र जो मेजर विषय लेंगे उस पर उनकी डिग्री पर स्पेशलाइजेशन लिखा होगा रहेगा, ठीक है। मसलन अगर कोई छात्र बीए की पढ़ाई कर रहा है और उसने अपना मेजर विषय संगीत रखा है तो उसकी डिग्री पर bachelor of arts specialisation in music या फिर बीए म्यूजिक लिखा रहेगा। इसका मतलब क्या हुआ मैं आप सभी को बताता हूँ, ठीक है। देखो इसका ये कहना है कि जो चार साल वाले बच्चे हैं, यानी FYUGP जो चार साल का ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ठीक है, बीए में, तो उन लोगों का जो है वो दो पेपर चुनना पड़ेगा, ठीक है। पहला पेपर उन लोगों का मेजर होगा और दूसरा माइनर होगा, ठीक है। छात्र जो मेजर विषय लेंगे उसी पर उनकी डिग्री का स्पेशलाइजेशन लिखा रहेगा, मतलब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों का मेजर पेपर का है, ठीक है। अगर मान लो कि आपका मेजर पेपर संगीत है, ठीक है, अगर आपका मेजर पेपर संगीत है तो आपका जो डिग्री मिलेगा ना, यानी कि आपका जो सर्टिफिकेट मिलेगा ना, उसमें लिखा रहेगा बैचलर ऑफ आर्ट्स, यानी कि बीए स्पेशलाइजेशन इन म्यूजिक, यानी संगीत, या तो फिर सिंपल सा बीए म्यूजिक लिखा रहेगा, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, मान लो कि आपका पॉलिटिकल साइंस है, आप मेजर कर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस से, तो आपका लिखा रहेगा BA specialisation in political science, यानी कि बीए पॉलिटिकल साइंस। इसका मतलब ये होगा कि वो स्टूडेंट आगे का जो फील्ड है वो पॉलिटिकल साइंस में ही जाना चाहता है। स्पेशलाइजेशन का मतलब होता है उसका आगे का फील्ड क्या है, वो उसी फील्ड में जाना चाहता है, उसका मेन चीज़ें वही है, मेन मकसद वही है। अगर कोई संगीत लिया है इसका मतलब ये है कि वो स्टूडेंट संगीत में ही जाना चाहता है तो उसका एक संगीत का स्पेशल डिग्री माना जाएगा वो, ठीक है। ठीक है, मान लो कि उसके साथ आप लोगों का मेजर रहता है, मेजर के साथ आईआरसी रहता है, सीसी रहता है, सीसी फाइव सिक्स, ये सब, तो वो सबको आपको नहीं देखा जाएगा डिग्री में, आपका डिग्री देखा जाएगा मेन कि मेन मेजर क्या आपका स्टूडेंट किस फील्ड में जाना चाह रहा है, तो उस आपका सर्टिफिकेट से देख करके वो पता लगा लेगा कि आप किस फील्ड के स्टूडेंट हैं। मान लो संगीत लिखा रहेगा तो आपको संगीत का सर्टिफिकेट देख करके पता चल जाएगा कि यह स्टूडेंट संगीत के फील्ड में जाना चाहता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका सर्टिफिकेट में बदलाव किया जाएगा, जो कि इसके पहले वाले जो सर्टिफिकेट मिलते थे स्टूडेंट को ऐसा कुछ भी लिखा नहीं जाता था। तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी बात है, ठीक है, अच्छी बात है ये। तो अब यहाँ पर ये देखना कि ये चीज़ें लागू किस पे हो रहा है, ठीक है, कब से लागू हो रहा है, ये नया सेशन वाले स्टूडेंट पे लागू होगा कि आप लोग जो पुराने स्टूडेंट है उस पर भी लागू होगा या फिर लागू नहीं होगा, क्योंकि अभी सिर्फ बताया गया कि सारे यूनिवर्सिटी को भेजा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे भी देख सकते हैं एक और यहाँ पे क्या बताया गया, चार वर्ष की डिग्री पर लिखा रहेगा ऑनर्स विद रिसर्च, है ना। वहीं जो छात्र चार वर्ष का कोर्स पूरा करेगा, अगर आने की जो बीच में नहीं छोड़ेगा पूरा कर लेगा, उन्हें ऑनर्स विद रिसर्च का डिग्री भी दी जाएगी। यानी ऑनर्स विद रिसर्च, ऑनर्स तो आप लोग कर ही ले रहे हैं, मेजर को ही ऑनर्स बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद लिखा क्या रहेगा, ऑनर्स विद रिसर्च की डिग्री भी दी जाएगी, बहुत बड़ा डिग्री है, ठीक है। अगर कोई छात्र आर्ट्स विषय का है तो उसकी डिग्री पर क्या लिखा रहेगा, बीए ऑनर्स, यानी कि बीए से क्या किया, ऑनर्स किया है और विद रिसर्च के साथ लिखा रहेगा आपका, जो कि आपका जो सर्टिफिकेट है उसका वैल्यू थोड़ा सा बढ़ जाता है कहीं ना कहीं। उसके बाद बात करते हैं पीजी वाले स्टूडेंट का। तो पीजी वाले स्टूडेंट के लिए क्या कुछ निकल करके आ रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं एमएससी नहीं बल्कि एमएम। आप लोगों का जो निकलता है सर्टिफिकेट उस पर लिखा रहता है एमएससी, अब वहाँ पे एमएससी नहीं लिखा रहेगा बल्कि एमएस लिखा रहेगा, ठीक है। यानी कि स्नातक के अलावा पीजी की डिग्रियों में भी बदलाव किया गया, एमएससी की जगह अब डिग्री पर सिर्फ एमएस लिखा रहेगा। उसी तरह बीएससी की डिग्री पर क्या लिखा रहेगा, बीएस लिखा रहेगा, समझ गए। तो ये आप लोगों को कुछ बदलाव किया गया जो कि आप लोगों को जानकारी देना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा, और अगर आप लोग semester 2 में हैं और उसका तैयारी करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सारा का मैंने तैयारी करवा दिया है, ठीक है, और करवा रहा हूँ, प्लेलिस्ट भी बना दी है, जाकर के देख लेना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।